Nishkarsh. गुरु साहिबान द्वारा रचित बानी में हुक्म और इसके समान अर्थ वाले शब्दों, अम्र, कलाम, कलमा, फरमान, परवाना आदि का प्रयोग हुआ है। ये शब्द उस सिद्धांत को अभिव्यक्त करते हैं जिसका प्राचीन समय से वेदों, उपनिषदों, यूनानी चिंतन, ताओवादी मत, पारसी, यहूदी और ईसाई चिंतन में भी उल्लेख है। रचना के पीछे रचयिता और कार्य के पीछे छिपे कारण को परमात्मा की इच्छा से जोड़ना हुक्म सिद्धांत की नींव है। इससे परमात्मा द्वारा सृष्टि रचने, उसका प्रबंध करने और उसका कल्याण करने की शक्ति का भाव प्रकट होता है। हुक्म से भाव है परमात्मा के नाम अथवा शब्द की कमाई करना, अर्थात प्रभु नाम का सुमिरन करते हुए उसमें ध्यानमग्न हो जाना और उसी में लीन हो जाना। हुक्म के स्वरूप को गुरु साहिब ने सरल शब्दों में स्पष्ट करते हुए फरमाया है कि संसार में जो कुछ हुआ है या हो रहा है, वह परमात्मा के हुक्म यानी रजा के अनुसार हो रहा है। परमात्मा का हुक्म अटल है। परमात्मा के हुक्म से ही सृष्टि की रचना, उसकी संभाल और संहार होता है। जीव हुक्म से इस सृष्टि का हिस्सा बनता है और हुक्म से ही इससे मुक्त होता है। सत्य तो यही है कि जो कुछ होता है, हुक्म से होता है। वास्तव में जीव को हुक्म की पहचान के लिए ही संसार में आने का अवसर दिया जाता है। हुक्म का यह सिद्धांत दर्शाता है कि रचना पहले से निश्चित मार्ग पर और निर्धारित प्रयोजनों की सिद्धि के लिए चल रही है और जो कुछ हो रहा है, वह विधाता के विधान के अनुसार हो रहा है। हालाँकि हुक्म अकथ है, परंतु व्यवहारिक दृष्टि से इसको पहचानने और मानने की आवश्यकता है, ताकि हुक्म रजाई का भेद समझा जा सके। इसी दृष्टिकोण से गुरु नानक साहिब ने हुक्म के सिद्धांत में सूफी मत के प्रमुख आध्यात्मिक सिद्धांत राजी ब रजा को स्वीकार किया है। हुक्म सिद्धांत कर्म सिद्धांत के आधार के रूप में भी कार्यशील है। यहाँ तक कि जगत की संपूर्ण व्यवस्था के मूल में हुक्म ही लागू होता है। हुक्म के अनुसार कर्म करने का अर्थ है सचेत होकर यत्न करना। हुक्म का अर्थ स्वयं को निर्बल या सीमित करना नहीं है, बल्कि अपने अंतर में गुप्त परम सत्य को प्रकट करना है। परमात्मा के नाम सुमिरन के हुक्म को स्वीकार कर लेना परमात्मा की प्राप्ति की ओर कदम बढ़ाना है।
इस मार्ग में आने वाले उतार चढ़ाव से विचलित ना होना ही जीवात्मा की सहज अवस्था है। जीवात्मा का असली उद्देश्य दुख सुख में समभाव रखते हुए प्रभु नाम के सुमिरन के लक्ष्य पर ध्यान टिकाए रखना है। इसी अवस्था को भाणे में रहना माना गया है। भाणे का अर्थ है अपना असली आधार प्राप्त करना, स्वयं को परमात्मा में लीन कर देना। परमात्मा में लीन होने के बाद भी उसके हुक्म से, उसके भाणे के आदर्श को स्थापित करने के लिए संतजनों का सचखंड यानी सतलोक से फिर मृत्यु लोक में आना अनोखी मिसाल है। भाणे में रहने वाले संत सतगुरु के लिए यहां वहां हर स्थान सचखंड ही है। संत महात्माओं ने सैद्धांतिक और व्यावहारिक दृष्टि से एकमात्र प्रभु नाम के सुमिरन को इलाही हुक्म के रूप में स्वीकार करके हुक्म के सिद्धांत को सत्य के धरातल पर खड़ा कर दिया। हुक्म सिद्धांत के अनुसार संत सतगुरु के हुक्म को सर्वोपरि माना गया है। इस हुक्म में भय और प्रेम का भाव शामिल है। इसलिए यह परमात्मा और उसके हुक्म की शक्ति का सूचक ना होकर ज्ञान और नेकी का रूप धारण कर लेता है। इसमें भय का अर्थ डर ना होकर अदब है, जो भाणे या रजा में रहने की प्रेरणा देता है। हुक्म सिद्धांत के अनुसार यह सृष्टि केवल परमात्मा की शक्ति का प्रकट होना नहीं है, बल्कि यह उसके प्रेम का खेल या लीला है। संतमत के चिंतन से यह भाव दृढ़ हो जाता है कि यदि जीव हुक्म की ओर ध्यान नहीं देता है तो वह ज्ञान और आध्यात्मिक विकास की संभावनाओं से वंचित रह जाता है। उस सर्वशक्तिमान और उसके हुक्म में तर्क वितर्क के लिए कोई स्थान नहीं हो सकता। यह तथ्य हुक्म के सिद्धांत को एक विशेष स्थान प्रदान करता है। हुक्म के सिद्धांत के अनुसार चलने पर व्यक्ति और समाज दोनों का मनोरथ पूरा हो जाता है। व्यक्ति के संदर्भ में इसका साधना, समर्पण, हुक्म मानने तथा परमात्मा की रजा में रहने का भाव है और सामाजिक संदर्भ में सत्संगति और भाईचारे का भाव है। हुक्म का यह सिद्धांत बाहुबल या जोर जबरदस्ती से किसी पर हुक्म चलाने, उसको अधीन करने या किसी की आस्था बदलने पर जोर नहीं देता, बल्कि यह सिद्धांत विषय विकारों से भरे मन को मारकर जगत को जीतने का महामंत्र सिखाने वाला है।
हुक्म सिद्धांत सर्वव्यापक है और समय स्थान के दायरे से परे होने के कारण हर समय, हर स्थान, हर इंसान और हर संगठन की आवश्यकता को पूर्ण करने में समर्थ है। इस सिद्धांत से प्रेरणा मिलती है कि परमात्मा को अच्छे लगने वाले आध्यात्मिक कर्मों में, यानी प्रभु नाम के सुमिरन की तरफ रुचि बनी रहे। इसी से भय और भाव का स्वभाव बनता है। हुक्म के अनुसार जीवन बिताने से जीव नदर यानी दया मेहर का पात्र बनता है। भारत और विदेश के सभी धर्मों में हुक्म की झलक स्पष्ट दिखाई देती है। सभी धर्म ग्रंथों में अलग-अलग भाषा में अपने ढंग से इस सिद्धांत का वर्णन किया गया है और इसको सर्वोपरि माना गया है। गुरुमत में हुक्म का नाम, शब्द और वाणी के अर्थ में भी प्रयोग किया गया है। इसी प्रकार गुरु, नदर यानी कृपा, ज्ञान, कर्म, सेवा और भक्ति आदि को हुक्म सिद्धांत से जोड़कर इसको व्यापक और अटल सिद्धांत का रूप दे दिया गया है। इसमें पूर्ण संतों और गुरु साहिबान के समूचे चिंतन का सार उपलब्ध है। यह सिद्धांत मानव कल्याण के सर्वव्यापी महामंत्र के रूप में प्रकट होता है। हुक्म सिद्धांत आज भी उतना ही कल्याणकारी है जितना कि सैकड़ों वर्ष पूर्व गुरु नानक साहिब ने इसे सिद्ध किया। किव सचियारा होइयै, किव कूड़ै तुट्टै पाल, हुक्म रजाई चलना नानक लिखिया नाल। Radha Soami Satsang Beas की पुस्तक हुक्म सिद्धांत का समापन। ऑडियो कॉपीराइट्स 2024, सर्वाधिकार सुरक्षित। Radha Soami Satsang Beas.